मुझजफरपृ के नगर ठाना छेत्र में दो नावालिक बच्चियों को जबरन घर में रखकर मजदूरी कड़ाने का आरोप लगा बच्चियों की मानें नगर ठाने में आवेदन दिया है पीरित हसीना खातों ने आरोप लगाया है कि थाना छेतर के नई बाजार निवासी रिहान की घर पर उनके 10 वर्षिय और 8 वर्षिय नावालिक बच्चियां रहकर सिलाई कढ़ाई चौका बरतन आदी करती थी वही बीते एक माँ पुर्व उनके पती की तबित खड़ाब हो गई थी जिसके बाद वह उन्हें देखने अपने जंजार पुर इससे ससुराल गई थी तथा जो जनवरी को ससुराल से लोटने के बाद वह उपरोक्त माली के घर गई और हिसाब किताब करने को कहा जिसके किता सदर स्पिताल से इलाज करवाकर नगर थाने में शिकायत करने पहुची और नयाएगी गुहार लगाई आणनु, अननु के बेटा है अननु कहां कराने बाला हुला हुला MR अलिमीर जारोर में चाक अटी थी वहां है जारो पोचया वही भी नहीं राती है हां और दो हुर है कितने दिनों को प sebe- zika करी ती वहाँ कि नहीं दे रहे हैं नहीं दो इस बच्चा है एक बच्चा कर नहीं दे रही है अभी आप्षा नहीं हुआ है अभी आज की राई पर हाद आपर आप आप लेकिसे बाहर तारीके ताहिए ना आज बहार जा रही है जाना मुँआ आपका? हसीना घर के नमर पता दिया है ना तो बोला कि जो तुम घर के नमर पता दे तो मैं तुम्हारा बच्छा ना घर पर पहुचा दूगी आपका सुसरार के भी जान जापुर के नमर पता सब कुछ दिये फिर भी नहीं पहुचा आया अपका तो धमकी दे रही है मुझे तरह तरह के पलंग लगा रही है अपका ते तमारा लगा दे दिया जाना मैं है? हसीना खातुम अपने शहर मुझे पहली बार आ गया है मैजिक ट्विश टर्किस आइसक्रीम तो बनाई अपने पार्टी वर ने आयो जुनों को और भी खास करकिस आइसक्रीम के साथ साधिय बर्डे अनिवर्श्री आदी के बुकिंग के लिए अभी समपर्क करे 947074 00681 हमारा पता है 34 फूद कोट ग्रैंड मॉल मिठनपूरा मुझदफरपूर